हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। Aaj ke is videos में हम लोग Class 8 का मॉडल सेट देख रहे हैं, ठीक है। और इसका ये Set-6 है। इसके पहले भी 1 से लेकर के 5 तक का सेट चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, यानी Science में आप लोगों का 5 सेट ऑलरेडी अपलोड है। आप लोग एग्ज़ाम के पहले उन सभी पांचों सेट को ज़रूर देखें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया गया है, वहां पे क्लिक करके आप डायरेक्ट जा करके वहां से सारे वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका Set-6 है। और देखा जाता है कि बहुत सारे सवाल रिपीटेड है। अगर आप लोगों ने मेरे पहले वाले सारे सेट देखे होंगे तो बहुत सारे सवालों के जवाब आप चुटकियों में देने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए जल्दी से वीडियोस को शुरू करते हैं। चैनल पर यदि पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे होगा यह कि जब भी आप लोगों के लिए कोई भी वीडियोज़ बनेगा तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला सवाल आपसे कह रहा है सजीव की शरीर की संरचनात्मक व कार्यात्मक इकाई क्या होगा। यहाँ कार्यात्मक होगा, कार्यालय नहीं होगा, ठीक है। आपके ऑप्शंस हैं कोशिका, कोशिका भित्ति, ऊतक या फिर कोशिका झिल्ली। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, कोशिका। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा, कोशिका होगा। अगला सवाल है हमारा, एक अधातु जो सबसे कठोर है। आपके ऑप्शंस है आयोडीन, गंधक, नाइट्रोजन या फिर हीरा। वह अधातु है, धातु नहीं है, लेकिन वो सबसे कठोर है। बताइए कौन सा होगा इसका आंसर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, हीरा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, हीरा। नेक्स्ट और अगला सवाल है सवाल है हमारा, बीमारी पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने अथवा उनकी वृद्धि को रोक देने का काम करने वाली औषधि क्या होती है? प्रतिरक्षी होती है, रोगजनक होती है, प्रतिजैविक होती है या रोगवाहक होती है। अंग्रेजी में उसका नाम होता है एंटीबायोटिक। क्या होता है? एंटीबायोटिक होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बताइए आप लोग। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रतिजैविक, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, लोहे के पुलों को जंग से बचाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? तो लोहे के पुलों को जंग से बचाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? जिंक की परत चढ़ा दी जाती है उस पर, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, वृषण एवं अंडाशय द्वारा स्रावित हार्मोन कौन सा है? तो वृषण एवं अंडाशय द्वारा स्रावित जो हार्मोन है वो उसे हम लैंगिक हार्मोन कहते हैं। क्या कहते हैं? लैंगिक हार्मोन कहते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला सवाल देखिए क्या है, गिरते हुए आम पर कौन सा बल लगता है? तो गिरते हुए आम पर कौन सा बल लगेगा? चुंबकीय बल, पेशीय बल, गुरुत्वाकर्षण बल या फिर विद्युत बल, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और बहुत ही बेसिक सा सवाल है। देखिए, कोई भी चीज़ जब आसमान से नीचे ज़मीन की ओर गिरता है तो उसमें गुरुत्वाकर्षण बल के कारण गिरता है। पृथ्वी जो है गुरुत्वाकर्षण बल के कारण हमारी ओर खींचा।
अगला सवाल है हमारा कि कागज़ के कप में पानी डालकर गर्म करने पर क्या होगा? तो कागज़ के कप में पानी डालकर गर्म करने पर क्या होगा? कागज़ का कप जल जाएगा, कागज़ का कप नहीं जलेगा, कागज़ के नीचे से फट जाएगा, या इनमें से कोई नहीं। तो ये एक तरह का प्रैक्टिकल है, बताइए आप लोग इसका आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि कागज़ का जो कप है ना वो नहीं जलेगा। कागज़ का कप क्या होगा? नहीं जलेगा। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कागज़ का कप क्या होगा? नहीं जलेगा, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, वह प्रक्रम जिसके अंतर्गत कोई जीवधारी अपने जैसे दूसरे जीवधारी को उत्पन्न कर सकता है क्या कहलाता है? ठीक है, तो क्या कहलाएगा बताइए। तो देखिए, उत्सर्जन कहलाएगा, जनन कहलाएगा, अनुकूलन कहलाएगा या फिर पोषण कहलाएगा। तो उसे हम कहते हैं जनन। क्या कहते हैं? जनन, यानी कि जन्म देना, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं क्या है। इंद्रधनुष बनने के पीछे कौन सी प्रक्रिया निहित है? परावर्तन, अपवर्तन, वर्ण विक्षेपण या पार्श्व परावर्तन, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका वर्ण विक्षेपण, option number C. Option number C इसका सही जवाब है, वर्ण विक्षेपण। अगला सवाल है हमारा, रबी फसल का उदाहरण आप लोगों को देना है। तो रबी फसल का उदाहरण क्या है आपको देना है? धान है, गेहूं है, मकई है या फिर सोयाबीन है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका गेहूं। क्या हो जाएगा? गेहूं, option number C. Option number C इसका सही जवाब है। अगला सवाल है हमारा, सूर्य का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सूर्य का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? आपके पास ऑप्शंस है पृथ्वी, बुध, बृहस्पति या फिर शुक्र, ठीक है। तो सबसे बड़ा ग्रह जो है आपका बृहस्पति है। कौन है? बृहस्पति है, option number C. Option number C इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है हमारा, ग्रहों की परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड को क्या कहते हैं? तो ग्रहों की परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? उपग्रह कहलाते हैं, तारा कहलाते हैं, उल्का पिंड कहलाते हैं या फिर क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं। तो जो जो ग्रहों की परिक्रमा करते हैं ना उसे हम लोग उपग्रह कहते हैं। ग्रहों की परिक्रमा करने वाले को क्या कहते हैं? उपग्रह कहते हैं। और जो सूर्य की परिक्रमा करेगा उसे हम क्या कहेंगे? ग्रह करेंगे, ठीक है। और जो ग्रह की परिक्रमा करता है उसे हम लोग उपग्रह कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है हमारा, जोरों की वर्षा के कारण मैदान गीला हो जाने पर बिना जूते पहने फुटबॉल खेल रहे खिलाड़ियों के लिए घर्षण कम हो जाएगा, अधिक हो जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा या ए और बी दोनों होगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा वहाँ पर घर्षण क्या होगा, गीला हो जाने के कारण कम हो जाएगा, क्योंकि सूखी ज़मीन में घर्षण ज़्यादा होता है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा प्लास्टिक अपशिष्ट को पुनः चक्रित करने के लिए फोर आर सिद्धांत है। उपयोग कम करना, ठीक है, ए में है उपयोग कम करना, पुनः उपयोग करना, पुनः चक्रित करना, पुनः प्राप्त करना। बी में है पुनः इकट्ठा करना, नई आकृति देना, सुधार करना, दोबारा जोड़ना। सी में है फिर से जगाना, पुनः चक्रण करना, पुनः इकट्ठा करना, दोबारा जोड़ना। डी में है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उपयोग कम करना, पुनः उपयोग करना, पुनः चक्रित करना और पुनः प्राप्त करना। ठीक है, अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, टीन के दो डिब्बे और डोरी से बने खिलौने टेलीफोन के जब दो व्यक्ति बोलने और सुनने की क्रिया करते हैं तब एक दूसरे की बात सुनाई देती है, इनमें ध्वनि का संचरण किस माध्यम से होता है आपको बताना है। ठीक है, तो वायु के माध्यम से, डोरी के माध्यम से, पानी के माध्यम से या डिब्बे के माध्यम से। तो इसका जो सही जवाब आपका होने वाला है वो होता है डोरी के माध्यम से। क्या होता है? डोरी के माध्यम से। याद है बचपन में आप लोग क्या करते थे, एक दो डब्बे में धागा बांध करके एक दूसरे की बातें सुना करते थे, तो वहाँ पर जो ध्वनि संचरित होगा वो डोरी के माध्यम से ही संचरित होता था। ठीक है, अगला सवाल देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? समान विद्युत आवेश एक दूसरे के प्रतिकर्षित करते हैं, असमान विद्युत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, चालक धातुओं का विद्युत आवेश स्थानांतरित किया जा सकता है, समान विद्युत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो इसमें से आपको बताना है कौन सा कथन, चारों कथन में कौन सा कथन जो है आपका सही नहीं है। तो इसका जो है option number D, option number D जो है वो बिल्कुल सही नहीं है, यही इसका आंसर है। ठीक है, अगला सवाल है हमारा, झारखंड के अनेक जगहों पर भूमि के अंदर आर्सेनेपायराइट नामक खनिज पाया जाने का कारण भूमिगत जल किस तत्व से विषाक्त हो जाता है? आर्सेनिक से, फास्फोरस से, पारा से या फिर सीसा से। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका आर्सेनिक, है ना, option number A. Option number A इसका सही जवाब होगा, आर्सेनिक होगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे देख सकते हैं आर्सेनेपायराइट और यहाँ से आर्सेनिक, दोनों का नाम काफ़ी मिलता जुलता है, तो इन्हीं दोनों में से एक आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है हमारा, रांची शहर हेतु वाहनों में उपयोग के लिए सबसे कम प्रदूषक ईंधन के रूप में आप किस ईंधन का चयन करेंगे? यानी कि प्रदूषण कम हो इसके लिए आप किस ईंधन का प्रयोग करेंगे? आ, पेट्रोल का, सीएनजी का, डीजल का या फिर मिट्टी के तेल का। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सीएनजी का। ठीक है, किसका उपयोग करेंगे? सीएनजी का। अगला सवाल है हमारा कि ब्रेड, ब्रेड यानी डबल रोटी या इडली फूल जाती है, इसका क्या कारण है? उष्णता कारण है, पीसना कारण है, ईस्ट कोशिकाओं की वृद्धि या फेंटने के कारण। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ईस्ट कोशिकाओं की वृद्धि हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला और हमारा आखिरी सवाल होगा कि सूक्ष्म जीवों के द्वारा होने वाले ऐसे रोग जो एक संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में वायु, जल, भोजन या कायिक संपर्क द्वारा फैलते हैं, क्या कहलाते हैं? यानी जो इन सब के द्वारा रोग जो है एक दूसरे में फैलता है, वायु के द्वारा, जल के द्वारा, भोजन के द्वारा या कायिक संपर्क के द्वारा फैलता है, तो उस रोग को हम लोग क्या कहते हैं? संचरीय रोग कहते हैं, मानवीय रोग कहते हैं, असंचरणीय रोग कहते हैं या तीनों कहते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, संचरीय रोग कहेंगे इसको। क्या कहेंगे? ऑप्शन नंबर ए कहेंगे, संचरीय रोग। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिएगा। आज के इस वीडियोस के लिए हमने 100 लाइक्स टारगेट रखा है, तो प्लीज़ लाइक करके 100 लाइक के टारगेट को पूरा कीजिए। और साथ ही साथ चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यदि आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ या फिर Telegram ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर के भी जुड़ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये क्लास बहुत पसंद आया होगा। तो इस क्लास को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिए और ताकि उनकी भी परीक्षा के दौरान हेल्प हो सके। तो मिलेंगे अपने अगले पार्ट में। Thank you.